नमस्कार। William Shakespeare के नाटक The Tempest का एक्ट फर्स्ट, उसमें दो सीन थे, पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ मैं, और आज एक्ट फर्स्ट का फर्स्ट सीन, एक्ट सेकंड का फर्स्ट सीन देखते हैं। तो ये जो सीन है एक्ट सेकंड का पहला scene, in another part of the island, द्वीप के एक दूसरे भाग में है, Alonso is mourning for the supposed loss of his son. Alonso जो कि नेपल्स का राजा है, is mourning, वो दुख प्रकट कर रहा है, रो रहा है, फॉर the supposed loss, क्योंकि उसकी कल्पना के अनुसार मृत्यु हो चुकी है ऑफ his सन, उसके बेटे की। गोंजालो ट्राइज, गोंजालो कोशिश कर रहा है टू कंफर्ट हिम, उसको सांत्वना देने की। Antonio and Sebastian joke heartlessly. Antonio, इससे आप परिचित हैं, ये प्रॉस्पेरो का भाई है जिसने हथिया लिया था ड्यूकडम प्रॉस्पेरो का, और सेबेस्टियन ये एलोंसो का छोटा भाई है। तो ये दोनों खूब मजाक बना रहे हैं गोंजालो का और खूब हंस रहे हैं। उन्हें इस बात से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा कि एक बाप है एलोंसो जो अपने बेटे के लिए रो रहा है। वो दोनों तो खूब हंसी मजाक कर रहे हैं। सेबेस्टियन को ये देखिए कि वो एलोंसो का छोटा भाई है, लेकिन वो भी इस बात से कि मेरा भतीजा मर गया है, ये नहीं है कि हंसी मजाक ना करे, वो भी मजाक कर रहा है। तो इससे इन दोनों के कैरेक्टर का पता चलता है। एंटोनियो को आप जानते हैं कि वो पहले ही हथिया चुका है अपने बड़े भाई का ड्यूकडम। एरियल अपीयर्स, और जब ये सब कुछ चल रहा है तो वहाँ पर एरियल आता है एंड चार्म्स, और जादू कर देता है Alonso and Gonzalo and the other lords, यानी एलोंसो पर जादू करता है, गोंजालो पर करता है, और दूसरे जो बाकी के वहाँ पर लॉर्ड्स हैं, दरबारी हैं, उन पर जादू कर देता है, जिससे कि वो टू स्लीप, वो सो जाते हैं। Only Antonio and Sebastian are left awake, केवल एंटोनियो और सेबेस्टियन ही जगे हुए रह जाते हैं। Antonio suggest a brutal plot to murder the sleeping king. अब एंटोनियो एक सजेशन देता है किसको, सेबेस्टियन को, जो कि अलोंसो का भाई है, कि भाई इनका बेटा तो मर ही चुका है फर्डिनेंड, इन लोगों को भी लगता है कि फर्डिनेंड मर चुका है, तो अब एक काम करो, ये अपना बड़े भाई हैं तुम्हारे, इनको मार डालो और फिर तुम राजा बन जाओ। जैसे मैं अपने भाई की जगह लेकर मैं ड्यूक बन गया मिलान का, ऐसे ही तुम भी नेपल्स के राजा बन जाओ अपने भाई को मार के। तो ये प्लॉट, जो ब्रूटल प्लॉट, यानी एक ख़तरनाक प्लॉट सजेस्ट करता है कि भाई को मार दो, जो सोते हुए राजा को मार दो। He has just persuaded Sebastian, और उसने लगभग तैयार ही कर लिया है सेबेस्टियन को to fall upon the sleeping Gonzalo, सोते हुए गोंजालो का कत्ल करने के लिए। अब सेबेस्टियन थोड़ा सा झिझक रहा है कि भाई मेरा भाई है, कैसे मार डालूं, मारने के लिए उसके हाथ नहीं चल रहे हैं। तो एंटोनियो क्या कहता है कि तुम, तुम रहने दो, तुम्हारे भाई को तो मैं मारता हूँ और तुम इस गोंजालो को मार डालो, क्योंकि गोंजालो जो है बड़ा वफादार है, है ना, तो उससे थोड़ा ख़तरा भी है, वफादार लोगों से थोड़ा ख़तरा रहता है। तो वो सेबेस्टियन से एंटोनियो कहता है कि तुम गोंजालो को मारो और मैं तुम्हारे भाई को मारता हूँ। While he himself gets rid of Alonso, यानी वो खुद एलोंसो को मारेगा। एरियल रीअपियर्स, इस बीच एरियल वहाँ पर वापस दिखाई देता है इनविजिबल, अदृश्य रूप में, एंड वेकन्स द स्लीपर्स, और जो सो रहे हैं उनको जगा देता है, यानी वो मार नहीं पाते उससे पहले जगा देता है आप, क्योंकि ये कॉमेडी है, यहाँ तो ऐसा होना नहीं है। For the time at least, इस वक्त कम से कम एलोंसो is safe, Alonso सुरक्षित है। तो ये scene first, another part of the island, द्वीप का एक और भाग है। अच्छा, तो जो लोगों को समरी पसंद है वो यहीं वीडियो बंद करें और बाकी लोग आगे बढ़ें। और इस दृश्य में प्रवेश करते हैं enter Alonso, Sebastian, Antonio, Gonzalo, Adrian, Francisco and others. तो इतने सारे लोग इस दृश्य में आपको देखने को मिलेंगे। गोंजालो कह रहा है राजा से, बिसीच you sir, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ श्रीमान जी, बी मैरी, खुश हो जाइए हुजूर। You have cause, आपके पास खुश होने की वजह है, मतलब रोइए मत, आपके पास आ, मतलब दुख की वजह है तो कम से कम खुश होने की भी वजह है। सो हैव वी ऑल, और वैसी ही वजह है हम सबके पास है, ऑफ जॉय, खुश होने की। फॉर आर एस्केप, क्योंकि हमारा इस तरीके से बच जाना इस तूफान से, is much beyond our loss, वो हमारे उस नुकसान से कहीं ज़्यादा है। यानी जिस तरीके से मिरेकुलस तरीके से हम बचे हैं इस तूफान से, वो उस नुकसान से कहीं ज़्यादा है। आर हिंट ऑफ वो, हमारा जो वजह है दुख की, is common, वो तो सामान्य है। एवरी डे, हर दिन ऐसा होता ही रहता है कि सम सेलर्स वाइफ, किसी नाविक की पत्नी, some masters of some merchant, कुछ मास्टर्स माने वही जो मालिक हैं या फिर जो चलाने वाले हैं, ओनर्स हैं, ऑफ द सम मर्चेंट का मतलब किसी मर्चेंट शिप के जो ओनर हैं, एंड द मर्चेंट, या कभी-कभी वो merchant ship, have just our theme of woe, उन सभी के पास हमारे जैसा थीम विषय वस्तु वाला दुख होता है, यानी हमारी तरह ही वो भी दुखी होते हैं क्योंकि उनका किसी का ओनर डूब गया मर्चेंट शिप का, किसी का मर्चेंट शिप भी डूब गया है ना, किसी सेलर की पत्नी रो रही है कि सेलर डूब गया। बट फॉर द मिरेकल, लेकिन ये जो मिरेकल हुआ है, ये जो चमत्कार हुआ है, I mean are preservation, मेरा मतलब है हम लोग जो सुरक्षित बच गए हैं, फ्यू इन मिलियंस, तो बहुत कम लोग, लाखों में से, मिलियन माने दस लाख होते हैं, तो लाखों लोगों में से कुछ ही लोग कैन स्पीक लाइक अस, हमारी तरह बोल सकते हैं, बता सकते हैं कि भाई इस तरीके से हम बच गए।
Then wisely, तो फिर बुद्धिमानी इसी में है, गुड सर, अच्छे हुजूर, वे आर सोरो, कि आप तोलिए हमारे दुख को विद आर कंफर्ट, हमारे सुख से, हमारी खुशी से कि हम लोग बच गए हैं, क्योंकि बहुत कम लोग बचते हैं ऐसे तूफान में। एलोंसो, प्रिदी पीस, तो एलोंसो क्योंकि दुखी है, उसे लगता है उसका बेटा फर्डिनेंड मर चुका है, तो उसे किसी की बातें अच्छी नहीं लग रही, तो वो कहता है मैं तुमसे गुजारिश करता हूँ तुम चुप हो जाओ, शांत हो जाओ। Sebastian, he receives comfort like cold porridge, यानी तुम जो उसे सांत्वना दे रहे हो वो उस सांत्वना को कोल्ड पॉरेज यानी ठंडा दलिया या कोई भी ऐसा भोजन, हलवा कह सकते हैं, पॉरेज ठंडे हलवा की तरह या ठंडे दलिया की तरह उसको रिसीव कर रहा है, है ना। अच्छा नहीं लगता ना खाने में, गरम गरम हलवा अच्छा लगता है, गरम गरम दलिया अच्छा लगता है, तो ऐसे रिसीव कर रहा है वो। Antonio, the visitor will not give him over so, लेकिन ये जो विजिटर है यानी जो गोंजेलो है, will not give him over, यानी वो नहीं छोड़ेगा, सो इस तरीके से अकेला नहीं छोड़ेगा, वो नहीं मानेगा, यानी उस वो उसकी सांत्वना ले नहीं रहा और वो दिए बिना मान रही नहीं रहा है गोंजेलो। सेबेस्टियन, लुक, देखो, he is winding up, वो चाबी दे रहा है, the watch, घड़ी में, ऑफ his wit, अपनी बुद्धि की, यानी अपनी बुद्धि को वो फिर से समेट रहा है, उसमें चाबी भर रहा है। By and by it will strike, by and by जल्दी ही, धीरे धीरे, it will strike, ये फिर से uh, वार करेगी, यानी चल जाएगी इसकी घड़ी, यानी ये बोलने से नहीं थकेगा, फिर से देखो कुछ और बोलेगा। गोंजालो, सर सुनिए तो हुजूर। सेबेस्टियन, वन, देखा, बोला ना ये एक शब्द, देखो बोला, टेल, मैंने बताया था ना, आ, बोलो। Gonzalo, when every grief is entertained, जब एवरी ग्रीफ हर दुख, is entertained यानी हर दुख को अगर आप एंटरटेन करेंगे, उसका स्वागत करेंगे, that is offered, जो आपको मिलता है, जो आपको दिया जाता है, कम्स टू the entertainer, यानी जो भी एंटरटेनर के पास दुख आया है, यानी एक तरीके से जो दुख है वो उसको आप मेहमान कह सकते हैं, और जिसको मिला है वो दुख वो मेजबान एंटरटेनर कह कहा जा सकता है। तो जब वो आ, हर दुख का स्वागत करेगा तो उसके पास और दुख आएंगे, है ना। जैसे कि जो मेहमानों का स्वागत करता है तो उसके पास और मेहमान आते हैं, तो जब हर दुख का स्वागत किया जाता है जो उसको मिलता है पाने वाले को। सेबेस्टियन, अ डॉलर, देखो अब ये डॉलर के एक दो अर्थ और भी हैं। वैसे तो डॉलर मुद्रा है जो कि यूरोप में बहुत सारे देशों में चलती है, खासकर अमेरिका में डॉलर चलता है, लेकिन यहाँ डॉलर का मतलब है वो पैसा जो किसी के एंटरटेनमेंट के बदले में दिया जाता है।
अब यहाँ सेबेस्टियन ने तो डॉलर बोला, लेकिन गोंजालो ने उसका दुख लिया डॉलर, माने इसका मतलब होता है दुख, D O L O U R. तो डॉलर कम्स टू हिम, यानी जो व्यक्ति स्वागत करता है उस दुख का, तो फिर डॉलर कम्स टू हिम, उसके पास डॉलर यानी दुख आता है। Indeed you have spoken truer than you purposed. हाँ वास्तव में आपने अच्छा बोला, ज़्यादा सच बोला जितना कि आपका उद्देश्य नहीं था। अब गोंजेलो सेबेस्टियन के डॉलर का अर्थ डॉलर लगा रहा है, है ना, इसलिए कह रहा है कि तुमने, तुम्हारा इरादा तो नहीं था सच बोलने का, लेकिन तुमने सही बोला, तुमने डॉलर बोला, जबकि सेबेस्टियन ने डॉलर बोला था। Sebastian, you have taken it wiselier. तो सेबेस्टियन कह रहा है कि मैंने डॉलर नहीं बोला था, लेकिन तुमने उसका अर्थ डॉलर लगा लिया। You have taken it wiselier, तुमने ज़्यादा बुद्धिमानी से इसका अर्थ लगाया। Then I मेंट, जितना मेरा इरादा था, you should, कि तुम उसका अर्थ लगाओ। गोंजेलो, देयरफॉर my Lord, इसलिए मेरे हुजूर। Antonio, fie, what a spendthrift is he of his tongue. अरे देखो तो वो कितना स्पेंड थ्रिफ्ट माने वो होता है जो फालतू अपना खर्चा करता है, फिजूल खर्च होता है, तो ये अपनी जीभ की कितनी फिजूल खर्ची करता है, यानी कितना ज़्यादा बोलता है। एलेंसो, आई प्रिदी स्पेयर। तो एलेंसो, मैंने आपको पहले ही बताया कि वो दुखी है, वो मना कर रहा है कि मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, स्पेयर माने मुझे छोड़ दो, मुझसे बात मत करो। Gonzalo, well I have done, ठीक है, आ, मुझे आ, जो कहना था मैंने कह लिया, बट येट, लेकिन फिर भी Sebastian, he will be talking. अरे देखो ये कहने से नहीं मानेगा, यानी राजा ने मना कर दिया, इसके बाद भी he will be talking, वो बात करता ही रहेगा। Antonio, which of he or Adrian for a good wager will first begins to crow. अच्छा एंटोनियो कह रहा है कि अब तुम जरा मुझसे शर्त लगाओ, for a good wager, wager माने शर्त लगाना, अच्छी सी शर्त लगाओ कि इन दोनों में से, यानी गोंजेलो और एड्रियन में से पहले कौन बोलेगा, कौन, और क्रो शब्द प्रयोग किया है, बोलेगा नहीं, काव काव करेगा, पहले कौन काव काव करेगा, जरा शर्त लगाओगे। तो सेबेस्टियन कहता है द ओल्ड कॉक, ये जो बूढ़ा वाला कौआ है ना, कॉक माने मुर्गा, तो ये जो बूढ़ा वाला मुर्गा है ये पहले बोलेगा। बूढ़ा वाला मुर्गा कौन है? गोंजेलो, ये पहले बोलेगा। एंटोनियो कहता है द कॉकरेल, नहीं मैं ये जवान वाले मुर्गे पे लगाता हूँ, कॉकरेल जवान मुर्गा होता है, तो जो जवान मुर्गा किसको बोला है? एड्रियन को बोला है, तो नहीं पहले एड्रियन बोलेगा ये जवान मुर्गा। सेबेस्टियन, डन द वेजर, ठीक है, शर्त क्या हुई, आ, शर्त में क्या लगा रहे हो? एंटोनियो, अ लाफ्टर, हंसी, है ना, शर्त में क्या है? हंसी है, एक अच्छी हंसी, मतलब ना रुपया पैसा कुछ नहीं है शर्त में।
सेबेस्टियन अ मैच ठीक है, मैं भी हंसूँगा बदले में। Adrian though this island seem to be desert अब एड्रियन पहले बोला हाँ हालाँकि ये जो द्वीप है, ये एक बंजर ज़मीन है डेजर्ट माने रेगिस्तान होता है, रेगिस्तान जैसा दिखता है। तो सेबेस्टियन बोला, हा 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 सो you are paid अच्छा तो तुम जीत गए, शर्त तुम जीत गए, सेबेस्टियन बोल रहा है, क्योंकि उसने जो शर्त लगाई थी एंटोनियो ने तो कॉकरेल बोला था कि एड्रियन पहले बोलेगा और एड्रियन पहले बोला you are paid Adrian uninhabitable ये जो आइलैंड है अनइनहेबिटेबल माने जो जिसमें रहा नहीं जा सकता, न रहने लायक है एंड ऑलमोस्ट इनएक्सेसिबल और लगभग न पहुँचने लायक है। यानी बाई चांस हम यहाँ आ गए, तूफान की वजह से हमें तूफान ले आया यहाँ पर, लेकिन वैसे ये मनुष्यों के लिए अनएक्सेसिबल है, यानी इंसान की पहुँच से दूर है। सेबेस्टियन यट फिर भी एड्रियन यट हाँ फिर भी Antonio he couldn't miss it यानी वो इसको मिस नहीं करेगा उसने सुन लिया। तो एड्रियन कह रहा है it must needs be of subtle tender and delicate temperance यानी it must needs be ये जो जगह है ये जो आइलैंड है it must needs be ये ज़रूर है ऑफ सटल माने सूक्ष्म टेंडर माने नाजुक एंड डेलिकेट माने भी नाजुक होता है टेम्परेंस यानी इसका जो मौसम है टेम्परेंस माने वैसे संयम होता है तो इस तरीके का है, यहाँ का जो मौसम है बड़ा अच्छा सा है, नाजुक सा है, संयमी है। तो एंटोनियो कहता है Temperance was a delicate wench जो टेम्परेंस थी वो तो एक नाजुक सी लड़की थी, एक नाजुक लड़की का नाम था टेम्परेंस। तो जो संयम होता है संयम हर किसी के अंदर नहीं होता, तो रेयरली पाया ही जाने वाली चीज़ होती है। तो उसको जो नाम दिया एंटोनियो ने, एक डेलिकेट वेंच, एक नाजुक सी लड़की नाम दिया, तो टेम्परेंस वो लड़की थी। सेबेस्टियन अय हाँ एक नाजुक सी लड़की थी एंड अ सटल और एक शातिर लड़की भी थी। As he most learnedly delivered जैसा कि उसने बड़ी होशियारी से मोस्ट लर्नेडली बड़ी होशियारी से डिलीवर्ड माने डिस्क्राइब किया है। Adrian the air breathes upon us here most sweetly यहाँ पर जो हवा चल रही है हमारे ऊपर बड़ी मधुर, बड़ी खुशबूदार हवा चल रही है। Sebastian as if it had lungs and rotten ones और सेबेस्टियन उसका उल्टा ही बोल रहा है कि वो तो कह रहा है बड़ी खुशबूदार हवा चल रही है, और सेबेस्टियन उसका मजाक बना के कह रहा है हाँ ऐसे चल रही है जैसे कि उसके फेफड़े सड़े हुए हों, रोटन माने सड़े हुए, तो मतलब उल्टा ही हो गया, सड़े हुए फेफड़ों में से हवा आएगी तो बदबूदार आएगी, और वो कह रहा है बड़ी मधुर हवा चल रही है, खुशबूदार चल रही है। एंटोनियो और as it were perfumed by a fan या फिर ऐसी हवा चल रही है कि जैसे वो परफ्यूम उसमें से आ रही हो। फैन क्या होता है, मार्शी सॉइल होती है, यानी दलदली जो ज़मीन है, दलदली मिट्टी है, तो वो भी बदबूदार होती है सड़ी हुई, तो जैसे उसमें से आ रही हो खुशबू। Gonzalo here is everything advantageous to life यहाँ हर चीज़ बड़ी अच्छी है, ज़िंदगी के लिए एडवांटेजियस है, फ़ायदेमंद है। तो Antonio true save means to live हाँ सही कह रहे हो, बस रहने के लायक संसाधन नहीं है। Sebastian of that there is none हाँ वो तो नहीं है। और लिटिल या फिर ना के बराबर हैं। Gonzalo how lush and lusty the grass looks अरे देखो ना, तुम क्या बात कर रहे हो। कितनी हरी भरी, कितनी चमकदार the grass looks ये घास दिखाई दे रही है। How green देखो तो कितनी हरी है। Antonio the ground indeed is tawny हाँ घास तो हरी है, लेकिन जो ज़मीन है, वो वास्तव में पीली है। Sebastian with an eye of green in it यानी उसमें आई ऑफ़ ग्रीन का मतलब कहीं कहीं हरे भरे धब्बे हैं, हरियाली के धब्बे हैं। Antonio he misses not much वो कोई भी चीज़ मिस नहीं करता है, यानी हर चीज़ पर ध्यान देता है। देखो तो Sebastian no he doth but mistake the truth totally हाँ लेकिन वो सच को कभी नहीं देखता, सच को तो पूरी तरीके से गलत समझता है। Gonzalo but the rarity of it is लेकिन इसकी खासियत ये है which is indeed almost beyond credit जो कि वास्तव में बियॉन्ड क्रेडिट माने इनक्रेडिबल मतलब भरोसा न करने लायक है, यानी खासियत इसमें ऐसी है जो कि इनक्रेडिबल है। Sebastian as many vouched rarities are जितनी के वाउच्ड माने जब कसम खाकर बताई जाती हैं रेयरिटीज़ माने दुर्लभ चीज़ें, यानी बहुत सारे लोग बताते हैं कि हमने ऐसी चीज़, हम वहाँ गए थे, हमने ऐसी चीज़ देखी थी, कसम खा के बोलते हैं तो वैसी ही है इनक्रेडिबल चीज़ है जैसे कि कसम खाकर बहुत सारे लोग बताते हैं। गोंजेलो दैट आर गारमेंट्स और देखो बड़ी मिरेकुलस चीज़ ये है कि जो हमारे कपड़े हैं बीइंग एज देवर वो ऐसे हैं ड्रेंज्ड इन द सी जो कि मतलब समुद्र में पूरी तरह भीग गए थे। तूफ़ान में आ, हम लोग जब फंसे हुए थे तो समुद्र के पानी में पूरी तरह हमारे कपड़े भीग गए थे। Hold notwithstanding their freshness and gloss लेकिन फिर भी उनकी जो फ्रेशनेस है, ताजगी है और ग्लॉसेस जो उनकी चमक है, वो वैसी की वैसी बनी हुई है। बीइंग रेदर न्यू डाइट बजाय ख़राब होने के, भाई सॉल्टी वाटर है समुद्र का तो उसमें ख़राब होने की बजाय ऐसा लग रहा है रेदर न्यू डाइट जैसे कि उन पर फिर से रंग किया गया हो, फिर से उनको डाई किया गया हो देन स्टेन्ड बजाय दाग धब्बे लगने के विथ सॉल्ट वाटर नमक के पानी से। Antonio if but one of his pockets could speak अगर uh, उसकी जेबों में से अगर कोई एक जेब बोल पाती would not say would it not say he lies तो उसकी जेब ये नहीं बोलती कि ये झूठ बोल रहा है। सेबेस्टियन अय हाँ और very falsely pocket up his report और ये क्या होता कि वेरी फॉल्सली बड़े झूठे तरीके से पॉकेट अप हिज रिपोर्ट इसकी जो रिपोर्ट है, इसकी जो कह रहा है, यहाँ की रिपोर्ट जो दे रहा है, उसको वो पॉकेट अप माने छिपा लेना होता है। तो इसकी इस रिपोर्ट को छुपा लेती। गोंजेलो तो गोंजेलो कह रहा methinks our garments are now as fresh as when we put them on first in Africa. मुझे लगता है कि हमारे जो गारमेंट्स हैं, कपड़े हैं, उतने ताज़े हैं, उतने नए हैं जितने कि हमने पहली बार इनको अफ्रीका में पहना था, वैसे ही नए दिख रहे हैं। At the marriage of the king's fair daughter Claribel, ये आप मार्क कर लीजिए, है ना, इम्पोर्टेंट है कि अफ्रीका में पहली बार पहने थे, कहाँ पहने थे? क्लैरिबल जो कि राजा की बेटी है, आ, किसकी बेटी है? एलेंसो की बेटी है। और उसकी शादी कहाँ हुई है? Claribel to the king of Tunis, Tunis के राजा से उसकी शादी हुई है, ठीक है, अफ्रीका में ट्यूनिस के राजा से उसकी शादी हुई है। तो ये याद रखने की चीज़ है, very short answer type questions में आपसे पूछा जा सकता है। तो उसकी शादी में हमने पहली बार ये कपड़े पहने थे। Sebastian, it was a sweet marriage, हाँ कितनी बढ़िया शादी थी। And we prosper well in our return. देखो ये सार्कास्टिकली बोल रहा है कि देखो कितनी बढ़िया शादी थी और हमें कितनी समृद्धि मिली अपने लौटने पर। हम तो भैया गदगद हो गए, हम तो बहुत समृद्ध हो गए, रिच हो, हो गए इससे लौट कर, यानी ये तूफान में फंस गए, सब कुछ बर्बाद हो गया। तो हुआ तो उल्टा ही है ना। तो ये सार्कास्टिकली ये बात कह रहा है कि कितनी अच्छी शादी थी और हम लोगों के कितने मज़े आए लौटते वक्त। तो एड्रियन कहता है Tunis was never graced before with such a paragon to their queen. तो एड्रियन कह रहा है कि ट्यूनिस जो था है जगह, ट्यूनिस का जो राज है, वॉज नेवर ग्रेस्ड, उसको कभी इससे पहले इतना सम्मान नहीं मिला, इतनी खूबसूरत, पैरागॉन माने खूबसूरत, टू their queen, यानी इतनी खूबसूरत रानी ट्यूनिस में कभी नहीं देखी गई होगी। Gonzalo, not since widow Dido's time, हाँ विडो डिडो के समय से, यानी इससे पहले जो खूबसूरत रानी हुई थी वो डिडो थी। तो फिर यहाँ डिडो की कहानी है, वो कहाँ की रानी थी? कार्थेज की रानी थी। और एनीस से उसे प्यार हो गया। एनीस तो अपनी यात्राओं पर घूम रहा था, तो घूमते घूमते वहाँ कार्थेज में रुक गया था। कार्थेज में वहाँ रुका तो डिडो और एनीस में प्यार हो गया। लेकिन एक दिन अचानक एनीस तो चला गया। अब डिडो उसकी याद में उसका इंतज़ार करती रही समुद्र किनारे और बहुत दिनों तक इंतज़ार किया। इंतज़ार करते करते वो थक गई। एक दिन परेशान होकर उसने खुद को आग लगा ली और वो मर गई। तो जो डिडो है वो एक तरीके से फेथफुल बिलवेड का एग्जाम्पल है, यानी वो जैसे उसको प्रेमी छोड़ गया वो भी उसके भुला देती और दूसरा प्रेमी अपने लिए ढूंढ लेती, है ना। ये भी तो उसके पास ऑप्शन था, लेकिन नहीं, वो उसी का इंतज़ार करती रही और एक दिन खुद को आग लगा ली और मर गई। तो ये डिडो की कहानी है।
एंटोनियो, विडो, वो कहाँ से विधवा हो गई भाई? अ प्लेग ऑफ that, है प्लेग ऑफ that है, आग लगे तुम में, कीड़े पड़े तुम्हारे। How came that widow in, वो कैसे विधवा हो गई, वो विधवा कहाँ से आ गई? विडो डिडो, क्या कह रहे हो, विधवा Dido? Sebastian, what if he said, कैसा रहता अगर वो ये कहता विडोअर एनीस टू, यानी एनीस विधुर हुआ, यानी भाई दोनों की अगर शादी हुई है तो डिडो के मरने पर एनीस ही तो विडोअर हुआ, डिडो कहाँ से विडो हो गई? गुड लॉर्ड, हे भगवान, how you take it, तुम भी क्या बात कर रहे हो, कितना क्या सीरियसली ले रहे हो। Adrian, widow Dido said you, तुमने क्या कहा, widow Dido, you make me study of that, अब तुम मुझे मजबूर कर रहे हो उसके बारे में पढ़ने के लिए। She was of Carthage, वो कार्थेज की थी, not of Tunis, ना कि ट्यूनिस की। हम बात ट्यूनिस की कर रहे हैं, है ना, ट्यूनिस के राजा से शादी हुई है। किसकी शादी हुई है भूल गए होंगे आप इतनी देर में, तो क्लेरीबेल की शादी हुई है, है ना। और क्लेरीबेल कौन है? एलेंसो की पत्नी है, अब वो सॉरी <laughs> बेटी है, पुत्री है, और ट्यूनिस के राजा से उसकी शादी हुई है। आ, तो फिर क्या हुआ? Gonzalo, this Tunis sir was Carthage, ये ट्यूनिस ही तो श्रीमान जी कार्थेज था। Adrian, Carthage? Gonzalo, I assure you, मैं आपको विश्वास दिला रहा हूँ, ये ट्यूनिस ही कार्थेज था। हालाँकि ऐसा है नहीं, विश्वास दिला रहा है लेकिन ऐसा था नहीं, है नहीं, अलग अलग हैं ये। Antonio, his word is more than the miraculous harp. अब देखो इसके जो शब्द हैं वो तो उस मिरेकुलस चमत्कारी हार्प, आ, मतलब आप कह सकते हैं एक एक तारा कह सकते हैं, तुरही कह सकते हैं, जो कि हार्प इसकी एक कहानी है। एम्फियन की हार्प का जिक्र आता है माइथोलॉजी में। तो एम्फियन की जो हार्प थी, यानी आप उसको पीपनी कह सकते हैं, आप उसको आ, आ, क्या और बांसुरी कह सकते हैं, तो उस से जब म्यूज़िक निकला तो दीवारें बनी थीब्स की। थीब्स की दीवारें जो बनी थी वो आ, उस संगीत से बनी थी। संगीत बजता था और ईंटें उठ उठ के अपने आप ऊपर चलती जाती थीं और दीवार बनती जाती थी। आ, तो ये कह रहा है कि इसके शब्द तो देखो मिरेकुलस हार्प से ही भी ज़्यादा हैं। कैसे? सेबेस्टियन कह रहा है he hath raised the wall and houses too, कि जो एम्फियन की हार्प थी उससे तो केवल दीवारें बनी थी, अब इसने तो पूरा शहर ही बना दिया अपनी बातों से, यानी दीवार भी बनाई और उसके अंदर के हाउसेस भी बना दिए, घर भी बना दिए, पूरा शहर ही बना दिया इसने तो।
Antonio, what impossible matter will he make easy next. अब ज़रा देखें कौन सा ऐसा इम्पॉसिबल मैटर है, असंभव मामला है जिसको अब वो आसान बनाने वाला है। ज़रा देखें आगे क्या करने वाला है ये। एक तो इसने ये कर दिया, तो सेबेस्टियन कह रहा है I think, मुझे ऐसा लगता है he will carry this island home, कि वो इस द्वीप को घर ले जाएगा अपने साथ, इन his pocket, अपनी जेब में रखकर, and give it his son for an apple, और अपने बेटे को ये द्वीप देगा ये बताकर कि ये एक सेब है। Antonio, and sowing the kernels of it in the sea bring forth more islands. नहीं, अब ये एक काम और करेगा कि इस, ये जो आइलैंड है इसके बीज बोएगा, इस आइलैंड को यहाँ से उठाएगा और उसके बीज बोएगा समुद्र में, and bring forth more islands, और नए नए द्वीप उसमें से उगाएगा। गोंजालो, ए व्हाट, <laughs> क्या कह रहे हो तुम लोग? Antonio, why in good time, ओहो तो तुम सही समय पर जग गए। Gonzalo, sir we were talking that our garment seem now as fresh as when we were in Tunis. अरे भाई आप कहाँ से कहाँ बात करने लगे, हम तो ये कह रहे थे कि हमारे जो कपड़े हैं वो उतने तरोताज़ा दिख रहे हैं जितने कि हम जब ट्यूनिस में थे। At the marriage of your daughter who is now queen, आपकी बेटी की शादी में जो कि अब रानी है। Antonio, and the rarest that ever came there, और वो रेयरेस्ट दुर्लभ रानी जो वहाँ कभी पहुँची, ऐसी रानी, इतनी खूबसूरत रानी वहाँ पहले कभी नहीं पहुँची। Sebastian, wait I beseech you widow Dido. तो सेबेस्टियन फिर कह रहा है कि वेट माने एक्सेप्ट, सिवाय, आई बिसीच यू, मैं आपसे कह रहा हूँ विडो डिडो, सिवाय विडो डिडो के वहाँ कोई रानी इतनी खूबसूरत नहीं आई। एंटोनियो, ओ विडो डिडो, हाँ विडो डिडो, हाँ सही कह रहे हो, सही कह रहे हो। Gonzalo, is not sir my doublet as fresh as the first day I wore it. तो ज़रा आप ही देखकर बताइए श्रीमान जी कि मेरी जो डबलेट यानी मेरी जो जैकेट है उतनी ही तरोताज़ा नहीं दिख रही है जितनी मैंने उसको पहली बार पहना था। I mean in a sort, मेरा मतलब है एक प्रकार से, एक तरह से। Antonio, that sort was well fished for, हाँ ये तरीका तुमने अच्छे से ढूंढ निकाला है। Gonzalo, when I wore it at your daughter's marriage, जब मैंने ये पहनी थी जैकेट आपकी बेटी की शादी में। तो Alonso, you cram these words into mine ears, cram माने ज़बरदस्ती तुम भर रहे हो इन शब्दों को मेरे कानों में। Against the stomach of my sense, यानी मेरा जो सेंस है, सेंस ऑफ हियरिंग, उसके खिलाफ। अगेंस्ट द स्टमक मतलब उसे भूख नहीं है, ज़बरदस्ती ठूंस रहे हो ये शब्द, मेरे कान सुनना नहीं चाह रहे और तुम लोग ज़बरदस्ती ठूंस रहे हो। वुड I had never, काश ऐसा होता कि मैंने कभी नहीं किया होता।
मैरिड my daughter, अपनी बेटी की शादी नहीं की होती, देयर वहाँ पर, फॉर कमिंग देंस, क्योंकि वहाँ से आते वक्त माई सन is lost, मेरा बेटा खो गया, and in my rate she too, और इन माई रेट मेरे हिसाब से she to वो भी खो गई, who is so far from Italy removed, जो कि इटली से इतनी दूर चली गई मेरी बेटी। I never again shall see her, मैं उसे फिर कभी नहीं देख पाऊँगा। O thou mine heir of Naples, अरे तुम मेरी नेपल्स के मेरे हेयर माने मेरे उत्तराधिकारी, एंड ऑफ मिलान और मिलान के उत्तराधिकारी, what strange fish hath made his meal on thee, कौन सी वो मछली है जिसने तुमको खा लिया। Francisco, sir he may live, तो फ्रांसिस्को ये एक और लॉर्ड है, वो कह रहा है कि श्रीमान जी आप दुखी मत होइए, हो सकता है कि वो जीवित हो। I saw him, मैंने आपके बेटे को देखा था, the surges under him, I saw him beat the surges, मैंने उसको बीटते हुए, बीट माने हराते हुए देखा था, the surges माने वेव्स, लहरों को, अंडर हिम जो उसके नीचे थी, and ride upon their backs, और वो उनकी पीठ पर सवारी कर रहा था, लहरों के ऊपर सवारी कर रहा था। ही ट्रोड द वाटर, वो पानी के ऊपर चल रहा था। हुज एनमिटी ही फ्लंग एसाइड, जिसकी शत्रुता दुश्मनी यानी पानी की दुश्मनी उसने एक तरफ रख दी थी। And breasted the surge most swollen that met him, and breasted माने और वो लड़ रहा था, मुकाबला कर रहा था, the surge उस वेव से, उस लहर से, मोस्ट स्वॉलन जो कि बहुत ऊँची थी, that met him जो उससे मिली। ही his bold head, उसका बहादुर सिर, बव, ये जो बव है यहाँ पर एक कॉमा लगा हुआ है, तो कॉमा ये थोड़ा उल्टा लग गया है, सीधा लगना चाहिए, एपोस्ट्रॉफी है ये, ये एक लेटर ओमिट कर दिया यहाँ, एबव, ये एबव शब्द है, तो above the contentious waves he kept, तो his bold head अपना बहादुर सिर, एबव the, above माने ऊपर, the contentious यानी लड़ती हुई लहरों के ऊपर उसने कर रखा था, उठा रखा था। एंड ओर्ड हिमसेल्फ, और खुद ओर्ड क्या होती है, वो जो जिनसे नाव चलाई जाती है वो ओर्ड्स कहलाते हैं, तो अपने आप को धकेल रहा था, हिमसेल्फ अपने आप को, विद his good arms अपनी मजबूत बाहों से, इन लस्टी स्ट्रोक यानी मजबूत तरीके से वार करके, टू the शोर किनारे की ओर, that over his wave worn bases bore, जो कि जो किनारा था समुद्र का किनारा, वेव वॉर्न बेसिस यानी वेव माने लहरें, वॉर्न माने लहरों के द्वारा ले जाए गए, बेसिस माने उसके जो पैर हैं उनके पैरों में बोर्ड माने झुक गया था, किनारा आपके बेटे के कदमों में झुक गया था। As stooping to relieve him, जैसे कि वो स्टूपिंग माने झुक रहा हो, टू रिलीव हिम उसको सहारा देने के लिए। आई नो डाउट, मुझे बिल्कुल भी संदेह नहीं है, ही केम अलाइव, कि वो भी जीवित आ गया है, टू लैंड ज़मीन पर, जैसे हम लोग जीवित आ गए हैं आपका बेटा भी ज़मीन पर जीवित आ गया है। Alonso, no no he is gone, नहीं नहीं मेरा बेटा चला गया है। Sebastian, sir you may thank yourself, श्रीमान जी आप अपने आप को मतलब शुक्रिया अदा कर सकते हैं आप खुद का। तो सेबेस्टियन सार्कास्टिकली कह रहा है, अपने भाई का मजाक बना रहा है, बजाय उसके साथ सहानुभूति रखने के अपने भाई का मजाक बना रहा है कि आप अपने आप को धन्यवाद दो इस बात के लिए, फॉर this great loss, ये जो बड़ा नुकसान हुआ है ना ये आपकी ही करनी है, आपके करने से हुआ है। That would not bless our Europe with your daughter, यानी जो हमारे यूरोप में अपनी बेटी को नहीं दे सके, यानी किसी को भी किसी भी राजा से शादी कर देते अपनी बेटी की, यूरोप के किसी भी राजा से कि नहीं अफ्रीका लेके गए अपनी बेटी को। बट बल्कि रेदर लूज हर, उसको खो दिया, टू एन अफ्रीकन, एक अफ्रीकन को देकर, वेयर जहाँ शी वो एटलीस्ट कम से कम is banished, वो उसका देश निकाला हो गया, उसको वनवास हो गया, फ्रॉम your आई तुम्हारी आँखों से, मतलब वो दूर हो गई। Who hath cause to wet the grief on it, आप जिनको की जो कि जिसके पास वजह है, टू वेट माने गीला करने की, अपनी आँखें नम करने की, आँसू बहाने की, द ग्रीफ ऑन it इस दुख की वजह से, यानी आप ये सब आपकी करनी धरनी है। अलोंसो, प्रिदी पीस, मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूँ शांत हो जाओ। Sebastian, you were kneeled to and importuned otherwise, यानी आपसे आपके साथ आपसे रिक्वेस्ट की गई थी, kneel you were kneeled to माने आपसे प्रार्थना की गई थी, एंड इम्पोर्चून यानी गुजारिश की गई थी, अदरवाइज यानी कि आप ऐसा मत करो, बाय ऑल ऑफ अस हम सब के द्वारा, and the fair soul herself और जो खूबसूरत बच्ची आपकी बेटी वो खुद, वेड बिटवीन जैसे झूल रही थी बीच में, लोथनेस एंड ओबीडियंस, लोथनेस माने अनविलिंगनेस अनिच्छा, एंड ओबीडियंस और आपकी आज्ञा मानना, यानी उसकी इच्छा भी नहीं थी और आपकी आज्ञा भी माननी थी, तो वो तो जैसे एक उसमें झूल रही थी तराजू में। At which end on the beam should bow, यानी वो देख रही थी कि तराजू का कौन सा पलड़ा झुकेगा, यानी वो आ, आपकी बात माने कि ना माने। We have lost your son, और हमने आपका बेटा खो दिया। I fear for ever, और मुझे डर है कि आपका बेटा हमने हमेशा के लिए खो दिया। Milan and Naples have, Milan में और नेपल्स में हैं मोर विडोज़, ज़्यादा विधवाएँ, इन देम यानी इन दोनों जगहों पर ज़्यादा विधवाएँ हैं।
ऑफ this business, इस वजह से, making than we bring man to comfort them, जितने के लोग हम अपने साथ ले जा पाएँगे उनको सहारा देने के लिए, सांत्वना देने के लिए, उसी कहीं ज़्यादा विधवाएँ हैं, हम अपने साथ उतने आदमी नहीं ले जा रहे हैं। The fault is yours own, और जो गलती है वो सिर्फ आपकी है। Alonso, so is the dearest of the loss, अरे गलती आ, इनकी है तो भाई नुकसान भी तो सबसे ज़्यादा उन्हीं का हुआ है। गोंजेलो, अच्छा एलोंसो तो खुद ही बोल रहे हैं, मैंने सोचा गोंजेलो बोल रहा है, तो एलोंसो कह रहा है कि अगर गलती सबसे ज़्यादा मेरी थी तो नुकसान भी सबसे ज़्यादा मेरा ही हुआ है। गोंजेलो, माय लॉर्ड सेबेस्टियन, मेरे स्वामी Sebastian, the truth you speak, आप जो बोल रहे हैं वो सच तो है, लेकिन डथ लैक सम जेंटलनेस, उसमें थोड़ी विनम्रता की कमी है। And time to speak in it in, लेकिन और जो आपका गल समय जो है बोलने का इस सच को, वो भी गलत है, गलत समय पर बोल रहे हैं। You rub the sore, sore माने घाव होता है, रब माने रगड़ना, तो आप घाव को रगड़ रहे हैं। When you should bring the plaster, जबकि आपको उस घाव की मरहम पट्टी करनी चाहिए। सेबेस्टियन, वेरी वेल, हाँ तुम बहुत सही बात कह रहे हो। एंटोनियो, एंड मोस्ट चिरूजियनली, चिरूजियनली का मतलब होता है एक सर्जन की तरह। हाँ तुम बहुत अच्छी बात कह रहे हो, बिल्कुल एक सर्जन की तरह बात कर रहे हो कि हमें घाव पर मरहम पट्टी करनी चाहिए। Gonzalo, it is foul weather in us all, यानी एक बुरा मौसम है हम सब के अंदर, यानी हम सब परेशान हैं। गुड सर, अच्छे स्वामी। When you are cloudy, जब आप उदास होते हैं तो हम सब भी परेशान हो जाते हैं। सेबेस्टियन, फाउल वेदर, बुरा मौसम। एंटोनियो, वेरी फाउल, बहुत ख़राब मौसम। Gonzalo, had I plantation of this isle my lord, मेरे स्वामी अगर इस द्वीप में मुझे पेड़ लगाने का अधिकार होता ना, इसमें खेती करने का अधिकार होता, तो एंटोनियो बीच में ही उसकी बात काट देता है और कहता है he would had sowed with nettle seeds, तो वो यहाँ पर नेटल सीड यानी जो झाड़ी होती है, जो जहरीली झाड़ी होती है, उसके बीज यहाँ पर बो देता। सेबेस्टियन, और डॉग्स और मेलोज, या फिर वो खरपतवार होते हैं ये, वो बो देता, यानी कोई अच्छी खेती तो ये करता नहीं, या तो जंगली झाड़ियाँ बोता जो जहरीली होती हैं, या फिर खरपतवार बोता। ये सभी ख़राब पौधे होते हैं जिनके नाम ये ले रहे हैं। Gonzalo, and were the king on it what would I do, और अगर मैं यहाँ का राजा होता तो मैं क्या करता। सेबेस्टियन, स्केप बीइंग ड्रंक, हाँ तुम अगर यहाँ के राजा होते तो बस तुम शराब पीने से बच जाते, फॉर वांट ऑफ वाइन, क्योंकि यहाँ शराब तुम्हें अवेलेबल ही नहीं होती।
Gonzalo Gonzalo in the Commonwealth मेरे राज्य में I would मैं करता बाय कॉन्ट्रेरीज उल्टा ही एग्जीक्यूट मतलब करता ऑल थिंग्स सारी चीज़ों को। तो मैं अगर यहाँ का राजा होता तो मैं तो यहाँ सारी चीज़ें एकदम उल्टी करता, जैसे एक राजा करता है उससे एकदम उलट। For no kind of traffic क्योंकि किसी भी प्रकार का ट्रैफ़िक का मतलब यहाँ ट्रेड है, व्यापार। I would admit मैं स्वीकार नहीं करता। यहाँ नो आ गया ना, इसलिए यहाँ नेगेटिव आएगा। नो नेम ऑफ़ मजिस्ट्रेट और यहाँ कोई मजिस्ट्रेट का नामो निशान नहीं होता। Letters should not be known letters यानी वो पढ़ाई लिखाई, यहाँ कोई पढ़ाई लिखाई नहीं होती। रिचेज ना किसी के पास धन होता पॉवर्टी ना किसी के कोई गरीब होता, ना कोई अमीर होता। And use of service none और कोई किसी की कैसी भी सेवा नहीं करता, कोई किसी का गुलाम नहीं होता। कॉन्ट्रैक्ट या ना किसी लोगों के बीच में कोई समझौता होता। सक्सेशन ना कोई किसी का उत्तराधिकारी होता। बोर्न बाउंड ऑफ़ लैंड तो ना कोई बोर्न माने लिमिट होती है, ना कोई लिमिट होती कहीं बाउंड ऑफ़ लैंड ना किसी जगह बाउंड्री होती ज़मीन पर किसी की भी कि ये उसकी ज़मीन है, ये इसकी ज़मीन है, कहीं कोई बाउंड्री नहीं होती। टिल्थ आप कह सकते हैं कि कोई खेती बाड़ी नहीं होती यानी टिलिंग नहीं होती खेती ज़मीन की। वाइन यार्ड ना कोई वाइन यार्ड माने कोई अंगूरों के बगीचे या बेल वाले बगीचे नहीं होते, नन, ऐसा कुछ भी नहीं होता। नो यूज़ ऑफ़ मेटल, ना हम मेटल का कोई उपयोग करते, किसी भी धातु का प्रयोग नहीं करते। कॉर्न कोई किसी अनाज का कोई प्रयोग नहीं करते। और वाइन, ना ही हम यहाँ शराब बनाते। और ऑयल, ना ही यहाँ हम तेल उगाते, तेल पैदा करते, किसी भी चीज़ का तेल नहीं निकालते। नो ऑक्यूपेशन, हम यहाँ कोई व्यवसाय नहीं करते। ऑल मैन आइडल, सभी लोग आइडल रहते, यानी खाली रहते, किसी के पास कोई काम नहीं होता, ऑल सभी खाली होते। एंड विमेन टू, और सारी महिलाएँ भी खाली होती हैं, उनके पास भी कोई काम नहीं होता। बट इनोसेंट एंड प्योर, लेकिन वो महिलाएँ मासूम होती और प्योर होती, यानी वफादार होती, पवित्र होती। नो सॉवरेंटी, और कोई भी रूलर नहीं होता। सॉवरेंटी क्या होती है? सर्वोच्च सत्ता होती है, तो कोई सर्वोच्च सत्ता नहीं होती। अब सेबेस्टियन हंस रहा है, yet he would be king on it. अब लोग कोई सॉवरेंटी नहीं होती फिर भी वो यहाँ का राजा होता, तो किस बात का राजा होता जब कोई सॉवरेंटी नहीं होती तो। तो एंटोनियो उसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए कह रहा है, the letter and, बाद में जो अंत हुआ, यानी वो जो ऑफ़ his Commonwealth, जो अपने राज्य का वो डिस्क्रिप्शन कर रहा है, वर्णन कर रहा है, तो उसका अंत करते करते फॉरगेट the beginning, वो शुरुआत को भूल गया, यानी ये बात ही भूल गया कि वो राजा बनेगा, जब सॉवरेंटी ही नहीं होगी तो वो राजा कहाँ से बनेगा, ये बात वो भूल ही गया।
तो गोंजेलो क्या कहता है? All things in nature, in common nature should produce without sweat और एंडेवर। यानी सारी जो साधारण चीज़ें होंगी, ऑर्डिनरी प्रोसेस होगा प्रोडक्शन का, वो वो काम करेगा बिना स्वेट माने पसीना होता है, एंडेवर माने कोशिश प्रयास होती है, परिश्रम होता है, हार्डवर्क होता है। तो किसी को कोई पसीना नहीं बहाना पड़ेगा, कोई हार्डवर्क नहीं करना पड़ेगा और नेचर की सारी चीज़ें अपने आप यूँ ही पैदा हो जाएंगी। Treason, felony, sword, pike, knife, gun और नीड ऑफ एनी इंजन। तो ये सारी चीज़ें, ट्रेजन माने धोखा होता है, ट्रेजरी होती है, फेलनी क्राइम होता है, सोर्ड तलवार होती है, पाइक भाला होता है, नाइफ तो चाकू होता है, गन बंदूक होती है, और need of any engine, engine माने वार वेपन, यानी युद्ध के जो हथियार हैं उन सब की किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वुड I not have, मैं इनमें से कोई भी चीज़ नहीं रखूँगा, but nature should bring forth, बल्कि प्रकृति खुद लेकर आएगी, ऑफ इट्स ओन काइंड, अपने आप से। All poison, all abundance, poison भी प्लेंटी मतलब कि ढेर सारे पैदावार होगी, सब कुछ होगा, आ, सब कुछ भरा पूरा होगा। एबंडेंस माने भी बहुतायत में होती है कोई चीज़। To feed my innocent people, मेरे मासूम लोगों को भोजन कराने के लिए, उनका पेट भरने के लिए सब कुछ अपने आप पैदा होगा, ना कोई लड़ाई होगी, ना कोई युद्ध होगा। तो ये जो डिस्क्रिप्शन गोंजालो ने दिया है, ये एक ऐसी जगह का है जैसे यूटोपिया होता है, है ना, सर थॉमस मूर ने यूटोपिया लिखा है तो वहाँ सब कुछ अच्छा अच्छा होगा, तो वैसा ही गोंजालो भी सोच रहा है। तो Sebastian, no marrying among his subjects, ऐसा लग रहा है कि उसके जो प्रजा होगी उसमें शादी वगैरह भी नहीं होगी कोई। तो एंटोनियो, नन मैन, हाँ ना, कोई आदमी शादी नहीं करेगा, ऑल आइडल, सब आराम से शांति से बैठेंगे। Gonzalo, I would with such perfection govern sir, मैं ऐसी परफेक्शन के साथ, इतनी पूर्णता के साथ यहाँ राज करूँगा हुजूर, to excel the golden age, जो कि गोल्डन एज से जो स्वर्णिम युग है जिसका वर्णन होता है उससे भी अच्छा होगा। तो ये क्लासिकल माइथोलॉजी में एक ऐसा टाइम है, गोल्डन एज का वर्णन मिलता है, जहाँ जब सब कुछ अच्छा था, परफेक्ट हैप्पीनेस थी। और वो राज कब था? जब गॉड सैटर्न, जो शनि महाराज हैं, उनका राज था। वैसे तो शनि को ऐसा ग्रह माना जाता है, हमारे यहाँ तो शनि की साढ़े साती लग जाती है तो लोगों पर मुसीबत आ जाती है। तो लेकिन जो इनकी वेस्टर्न माइथोलॉजी है वहाँ शनि का जो रूल हुआ, शासन हुआ, तो वो गोल्डन पीरियड है। तो ये याद रखिएगा, गोल्डन एज जो है उसमें शनि का शासनकाल था।
तो मैं ऐसा राज करूँगा। तो Sebastian, God save the majesty, भगवान बनाए रखे ऐसे राजा को। ये तो सार्कास्टिकली कह रहा है Sebastian. Antonio, long live Gonzalo, Gonzalo की उम्र लंबी हो, सार्कास्टिकली कह रहे हैं ये लोग भी, क्योंकि अभी आप देखेंगे कि दोनों के दोनों क्या प्लान बनाने वाले हैं गोंजेलो को मारने का। आ, मतलब कत्ल की बातें हो रही थी, मेरे कत्ल की बातें हो रही थी और मैं वहाँ पर पहुँचा तो लोग बोले बड़ी लंबी उम्र है आपकी। तो वही हाल है, गोंजेलो को भगवान बनाए रखे। Gonzalo, and do you mark me sir, और क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं श्रीमान जी? एलोंसो, प्रिधि नो मोर। तो एलोंसो कह रहा है कि भैया अब मत बोलो, तुम बहुत बोल लिए। Thou dost talk nothing to me, तुम जो भी बातें कर रहे हो ये मुझे अच्छी नहीं लग रही हैं। नथिंग का मतलब या nonsense, thou dost talk nonsense to me, तुम जो बातें कर रहे हो वो मीनिंगलेस हैं, सब मेरे आ, समझ में नहीं आ रही हैं, इसलिए तुम बात मत करो। राजा वैसे ही परेशान है, उसे लगता है उसका बेटा मर गया है। Gonzalo, I do well believe your highness, मुझे बहुत अच्छे से विश्वास है महाराज। And did it to minister occasion to these gentleman, और मैं मतलब बोल रहा था इन दोनों लोगों से, and did it to minister occasion to these gentleman, ये जो दोनों लोग हैं यानी एंटोनियो और सेबेस्टियन, इन महानुभावों के लिए मैं बोल रहा था। Who are of such sensible and nimble lungs, जिनके लंग्स यानी फेफड़े इतने सेंसिबल हैं, सेंसिटिव हैं, इतने मतलब संवेदनशील हैं, नाजुक हैं, that they always use to laugh, कि वो हमेशा हँसते रहते हैं एट नथिंग, यानी किसी भी बात पर, चाहे कोई मीनिंगलेस बात हो, कोई भी कैसी भी बात हो, वो हँसते रहते हैं। तो इनको हंसाने के लिए मैं ये बोल रहा था। Antonio, it was you we laughed at, तो गोंजेलो इनका मजाक बना रहा है और ये गोंजेलो का बना रहे हैं, तो एंटोनियो कह रहा है कि हम तुम्हारी बातों पर नहीं हंस रहे थे, हम तुम्हारे ऊपर हंस रहे थे। Gonzalo, who in this kind of merry fooling am nothing to you. अब गोंजेलो भी जवाब देने में कम नहीं है, वो कह रहा है कि अच्छा मेरे ऊपर हंस रहे थे, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। Who in this kind of merry fooling, मतलब ऐसी बेवकूफ़ी की बातें करने में, बेवकूफ़ी की बातें कर करके हंसाने में मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। एम नथिंग टू you, आप लोगों के सामने, आप लोग तो बड़े मुझसे भी बड़े वाले बेवकूफ़ हो। So you may continue and laugh at nothing still, तो अब तुम लोग जारी रखो, हँसते रहो। एट नथिंग स्टिल मतलब मैं तो बोलना बंद कर दिया मैंने, तुम लोग हँसते रहो क्योंकि तुम लोग तो मुझसे भी बड़े वाले बेवकूफ़ हो। Antonio, what a blow was there given, वाह क्या स्ट्रोक मारा है ये तुमने तो। आ, तो Sebastian, and it had not fallen flat long, और ये ऐसा भी नहीं था कि समझ में ना आया हो। फॉलन फ्लैट का मतलब कोई ऐसी चीज़ जो आ, समझ में ना आए, तो ये बहुत देर तक ऐसा नहीं हुआ कि हमारी समझ में ना आया हो। तुमने बहुत बढ़िया बात कही।
तो Gonzalo, you are gentleman of brave mettle, तुम लोग बड़े ब्रेव मेटल बने बड़े साहसी करेजियस लोग हो। You would lift the moon out of her sphere, तुम्हारा वश चले तो तुम लोग इस जो चंद्रमा है उसको उसके स्फीयर से निकाल लो, अगर तुम्हारा वश चले तो। If she would continue in it five weeks without changing, अगर वो अपने स्फीयर में, अपने जो और ऑर्बिट में जिसमें वो घूमता है अपने पथ में, अगर वो उसमें if she would continue, वो जारी रखे in in it five weeks, पाँच सप्ताह तक, विदाउट चेंजिंग, बिना बदले हुए। तो चंद्रमा क्या है कि लगातार चेंज होता रहता है, अपनी आकृति बदलता रहता है। हम देखते ही हैं कभी फुल मून होता है, न्यू मून होता है, क्रेसेंट मून होता है। तो अगर चंद्रमा बिना बदले पाँच सप्ताह तक चलता रहे तो तुम लोग तो चंद्रमा को वहाँ से उठा ही लोगे, तुम लोग तो ऐसे हो। अब क्या है, एरियल एंटर करता है, एंटर एरियल इनविजिबल, यानी दिखाई नहीं दे रहा, प्लेइंग सोलम म्यूजिक, और वो बड़ा शांत सा संगीत बजा रहा है। Sebastian, we would so and then go a bat fowling, ठीक है, आ, हम ऐसा ही करेंगे और फिर हम चंद्रमा को तो निकाल लेंगे और फिर हम बर्ड हंटिंग करेंगे। बैट फाउलिंग यानी जो चमगादड़े हैं उनकी सहायता से <clears throat> चिड़ियों को पकड़ेंगे। ये एक तरीका होता है अंधेरे में चिड़ियाँ पकड़ने का रात के समय में, क्योंकि चिड़ियाँ सो जाती हैं ना रात को, वो अपने अपने घोंसलों में होती हैं, तो उस वक्त बड़े क्रूअल तरीके से लोग चिड़ियाँ पकड़ते हैं, बैट फाउलिंग बोलते हैं उसको। तो हम ऐसा ही करेंगे, चंद्रमा को निकाल लेंगे और फिर बैट फाउलिंग करेंगे। Antonio, nay good my lord, be not angry, अरे नहीं हुजूर गुस्सा मत हो। गोंजालो कहता है, I warrant you I will not adventure, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आ, मैं आ, नहीं कोशिश करूँगा, एडवेंचर माने खतरा उठाऊँगा, मैं ऐसा खतरा नहीं उठाऊँगा। माय डिस्क्रिशन सो वीकली, यानी मैं अपना डिस्क्रिशन, अपनी बुद्धि को इतने इतना खतरा नहीं उठाऊँगा, उस पर इतनी कमज़ोरी से वार नहीं करवाऊँगा, यहाँ वेस्ट नहीं करूँगा, वो कह रहा है। Will you laugh me asleep, अब तो तुम लोग क्या हंसा हंसा के मुझे सुला ही दोगे। For I am very heavy, क्योंकि मुझे तो बड़ी गहरी नींद आ रही है। Antonio, go sleep and hear us, हाँ तो जाओ तुम सो जाओ और हमें हँसते हुए सुनते रहो। All sleep except Alonso, Sebastian and Antonio, सारे लोग सो जाते हैं सिवाय एलोंसो, सेबेस्टियन और एंटोनियो के। एलोंसो, what या ऑल सो सून स्लीप, ये सारे के सारे इतने जल्दी सो गए। I wish mine eyes would with themselves shut up my thoughts, काश मेरी आँखें भी मेरे विचारों को बंद कर देती, क्योंकि बार बार उसे अपने बेटे का ख्याल आ रहा है, तो काश मेरी आँखें भी बंद हो जाती और मेरे विचारों को भी बंद कर देती। I find they are inclined to do so, मुझे लग रहा है कि मेरी आँखें ऐसा कर रही हैं। सेबेस्टियन, प्लीज़ you sir, तो आप भी हुजूर do not omit the heavy offer it of it तो जो हैवी ऑफ़र आपको मिल रहा है, यानी आपकी आँखें सोना चाह रही हैं तो do not omit का मतलब इसको मत छोड़िए अपॉर्चुनिटी को, इसको नेगलेक्ट मत कीजिए। सो जाइए आप भी। It seldom visit sorrow seldom माने मुश्किल से ही कभी। इट माने नींद। इट किसके लिए आया है? नींद के लिए आया है। तो जो नींद है सेल्डम माने मुश्किल से ही कभी विजिट्स माने आती है सोरो माने दुख के समय। तो जब कोई आदमी दुखी हो, किसी ने अपना बेटा खो दिया हो तो मुश्किल से ही नींद आती है। तो अगर आपको आ रही है तो इसको मिस मत कीजिए। When it doth it is a comforter तो ऐसे बुरे समय में अगर नींद आती है तो वो एक कंफर्टर होती है, यानी राहत देती है। तो आप सो जाइए। Antonio we too my lord और हम दोनों मेरे स्वामी will guard you हम uh, आपकी रखवाली करेंगे। विल गार्ड योर पर्सन यानी आप लोगों की while you take your rest जब आप लोग आराम करेंगे तो हम दोनों रखवाली करेंगे एंड वॉच your safety और आपकी हिफाजत का ख्याल रखेंगे। अब ये बहुत आयरनिकल है एक्सप्रेशन आप आयरनी पूछते हैं ना मैडम आयरनी क्या होती है? तो ये मार्क कर लीजिए, ये आयरनी है कि हम दोनों आपकी रखवाली करेंगे, आपकी हिफाजत करेंगे। अब यही दोनों क्या करेंगे ये देखिएगा आप। Alonso thank you wondrous heavy अरे तुम्हारा शुक्रिया, बड़ा भारी नींद आ रही है मुझे। एलेंसो स्लीप्स एलेंसो सो जाता है एग्जिट एरियल और एरियल चला जाता है। Sebastian what a strange drowsiness possesses them कितनी अजीब सी भारीपन इन लोगों के ऊपर छा गया है, कैसी गहरी नींद में ये लोग सो गए हैं। बड़ी अजीब सी नींद है इनकी तो। Antonio it is the quality of the climate ये यहाँ की जलवायु का असर है। सेबेस्टियन कह रहा है कि अगर ये जलवायु का असर है तो वाई क्यों? Doth it not then our eyelid sink तो ये हमारे पलकों को क्यों नहीं बंद कर रहा है? क्यों नहीं हमारे नींद क्यों नहीं आ रही अगर जलवायु का असर है? I find not myself disposed to sleep मुझे तो नहीं लगता कि मुझे जरा सी भी नींद आ रही हो। एंटोनियो नॉर आई और ना ही मुझे आ रही है। माई स्पिरिट्स आर निम्बल मेरे जो थॉट्स हैं वो निम्बल का मतलब यहाँ पर अलर्ट है। तो जो मेरे विचार हैं इस वक्त बड़े अलर्ट हैं, मैं तो बड़ा सजग हूँ, मुझे तो बिल्कुल नींद नहीं आ रही। दे फेल टुगेदर ऑल ये सारे के सारे एक साथ सो गए एज बाय कंसेंट जैसे कि सबने सलाह कर लिया हो कि भैया चलो सो जाते हैं। दे ड्रॉप्ड वो सब लेट गए as by a thunder stroke जैसे कि सबके ऊपर बिजली गिर गई हो, ऐसे एकदम से सारे गिर पड़े नींद में। What might worthy Sebastian oh what might यानी क्या हो सकता है वर्दी सेबेस्टियन क्या हो सकता है?
No more and yet methinks I see it in thy face. अरे अरे इसमें के बारे में हम और तो नहीं मैं बोलना चाहता, लेकिन एंड येट और फिर भी मी थिंक्स मुझे लगता है I see it in thy face मुझे ये तुम्हारे चेहरे पर दिखाई दे रहा है। यानी कोई बात है जो मैं बोलना तो नहीं चाह रहा था, लेकिन तुम्हारे चेहरे पर दिखाई दे रही है, इसलिए मुझे बोलनी पड़ेगी भाई, क्या चीज़ है। What thou shouldest be तुम्हें क्या होना चाहिए? The occasion speaks दी ये अवसर तुमसे बोल रहा है। एंड my strong imagination और मेरी जो मजबूत कल्पना है sees a crown dropping upon thy head मुझे तो एक मुकुट दिखाई दे रहा है तुम्हारे सिर के ऊपर गिरता हुआ। देखो तो मतलब खुद तो अपने भाई का हत्या ही लिया है, अब उससे को भी भड़का रहा है। कहीं ना कहीं वो खुद भी तैयार है इसके लिए, वरना कोई किसी के भड़काने में इतनी जल्दी नहीं आता। तो Sebastian what art thou waking अरे, क्या बात कर रहे हो? तुम जगे हुए तो हो ना। Antonio do you not hear me speak अच्छा क्या तुम मुझे बोलते हुए सुन नहीं रहे हो क्या? मैं जगा हुआ हूँ भाई। सेबेस्टियन I do हाँ वो तो मैं सुन रहा हूँ। And surely it is a sleepy language लेकिन पक्की बात तो ये है कि जो भाषा तुम बोल रहे हो, वो नींद की भाषा है। And thou speakest out of the sleep और तुम अपनी नींद से बोल रहे हो। What is it thou didst say क्या था? तुमने अभी अभी क्या कहा? This is a strange repose ये तो बड़ा अजीब ही आराम है, बड़ी अजीब ही नींद है। टू बी स्लीप तुम सो रहे हो विद आईज वाइड ओपन और आँखें तुम्हारी पूरी खुली हुई हैं। स्टैंडिंग खड़े हुए हो स्पीकिंग बोल रहे हो मूविंग चल रहे हो and yet so fast asleep और फिर भी इतनी गहरी नींद में सोए हुए हो। एंटोनियो नोबल सेबेस्टियन अच्छे Sebastian thou lettest thy fortune sleep मैं तो नहीं सो रहा हूँ, लेकिन तुम अपने भाग्य को सोने दे रहे हो। डाई रादर बल्कि अपने भाग्य को मार रहे हो। विंकेस्ट यानी तुम अपनी पलकें मूंद के अपने भाग्य को मार रहे हो। या फिर भाग्य की आँखें बंद कर रहे हो वाइल्स दाऊ आर्ट वेकिंग जबकि तुम जगे हुए हो। जगे हुए हो, फिर भी तुम अपने भाग्य की आँखें बंद कर रहे हो, उसको सुलाए दे रहे हो। सेबेस्टियन दाउ डस स्नोर डिस्टिंक्टली तुम ज़रूर नींद में बातें कर रहे हो, ये खर्राटे स्नोर माने खर्राटे मारना होता है। तो तुम ये ना खर्राटे मत मारो, तुम नींद में बात कर रहे हो, तुम मत बोलो। There's meaning in thy snores तुम्हारे खर्राटों में कुछ तो मतलब है। समझ में तो सेबेस्टियन को खूब आ रहा है, लेकिन जानबूझ के अनजाना बन रहा है।
Antonio, I am more serious than my custom, मैं ज़्यादा सीरियस हूँ जितनी मेरी आदत है, मैं उससे ज़्यादा सीरियसली बात कर रहा हूँ, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। You must be so too, और तुम्हें भी वैसा ही होना चाहिए, मेरी बात ध्यान से सुनो। If heed मी, अगर तुम मेरी बात पर ध्यान दो। What to do trebles thee over, और क्या करना है अब वो तुम जो हम कर, अगर कर लें तो तुमको तीन गुना ज़्यादा ऊपर ले जाएगा, है ना। अगर जो बात मेरे दिमाग में आ रही है ना, अगर वो लोग हम लोग कर डालें तो तुम तीन गुना ऊपर पहुँच जाओगे। Sebastian, well I am standing water, लेकिन मैं तो ठहरे हुए पानी की तरह हूँ भैया, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। समझ में तो इसे गधे को सब आ रहा है, नालायक कहीं का, तो मैं तो स्टैंडिंग वाटर हूँ। तो एंटोनियो कह रहा है I will teach you how to flow. अच्छा चलो तुम ठहरे हुए पानी हो तो मैं तुम्हें सिखाता हूँ कि बहना कैसे है। सेबेस्टियन, do so, हाँ ना सिखा दो ना। To ebb hereditary sloth instruct me, to ebb माने कैसे हटाई जाए, हेरिडिटरी जो मेरे शरीर में भरी हुई है, हेरिडिटरी वो चीज़ें होती हैं जो हमको खून में मिलती हैं, माता पिता से विरासत में मिलती हैं, और स्लोथ माने आलस, तो मैं कैसे हटाऊं इस आलस को जो मुझे मिला हुआ है मेरे खून में, इंस्ट्रक्ट मी, वो ज़रा मुझे सिखाओ। तो Antonio, oh if you but knew, अरे तुम काश कि तुम सिर्फ इतना जानते, how you the purpose cherish, कि कैसे तुम ये पर्पज़, ये जो उद्देश्य है, ये जो एम है, ये इसको तुम चेरिश करते हो, तुम इसको कितना प्यार करते हो, तुम खुद भी चाहते हो। While thus you mock it, जबकि इस वक्त तुम इस प्रकार मजाक बना रहे हो, लेकिन तुम्हें पता है कि तुम्हारे दिल में कितनी चाहत है इसकी। How it stripping, how in stripping it you more invest it, और ये जो तुम स्ट्रिप कर रहे हो, अपने आपसे दूर भगा रहे हो, अलग कर रहे हो, इसको नंगा कर रहे हो, इसमें तुम इसको और इन्वेस्ट माने और ज़्यादा कपड़े पहना रहे हो, मतलब कि तुम छिपा रहे हो, है ना। दिख तो रहा है ये तुम्हारे चेहरे पे दिख रहा है मुझे, लेकिन तुम इसको छिपा रहे हो। Ebbing men indeed most often do so near the bottom run by their own fear or sloth. Ebbing man माने ड्रिफ्टिंग मैन, तो जो ऐसे लोग होते हैं इंडीड वास्तव में मोस्ट ऑफन बहुत बार do so near the bottom run, वो बहुत ज़्यादा बॉटम में चले जाते हैं, तलहटी में चले जाते हैं, बाय their own fear, क्योंकि वो खुद डर रहे होते हैं, और स्लोथ, या फिर वो थोड़े लेज़ी होते हैं, आलसी होते हैं, इसलिए वो खुद तलहटी में समा जाते हैं, तैर नहीं पाते, ऊपर नहीं आ पाते, किनारे नहीं लग पाते। तो सेबेस्टियन कहता है, प्रिधि मैं तुमसे गुजारिश करता हूँ, से ऑन, और बोलो और बोलो। The setting of thine eye, तुम्हारी जो सेटिंग मतलब फिक्स्ड आईज हैं, ये जो तुम्हारी नज़रें हैं, एंड चीक, और तुम्हारे गालों पर जो रंग है, प्रोक्लेम, ये दावा कर रहे हैं, अ मैटर फ्रॉम दी, क्योंकि तुम्हारे अंदर एक ऐसा मामला है, एंड अ बर्थ, और कोई ऐसी चीज़ पैदा होने वाली है, इंडीड वास्तव में, विच थ्रोज दी, जो तुमको दर्द दे रही है, मच टू यील्ड, बाहर निकलने के लिए। यानी जब माँ के पेट से बच्चा बाहर निकलता है तो माँ को बहुत दर्द होता है ना, तो टू यील्ड माने पैदा होना और थ्रो माने दर्द होना। तो ऐसे ही तुम्हारे चेहरे पर जो रंग आ रहा है वो ऐसा ही है जैसे माँ के पेट से कोई बच्चा पैदा होने वाला होता है, उस वक्त माँ को दर्द हो रहा होता है, तुम्हारे मुंह से भी कोई बात आना चाह रही है बाहर और तुम्हें बहुत दर्द हो रहा है, तो बोल दो भैया बोल दो। तो एंटोनियो कहता है अच्छा तो लो सुनो, दस सर, हाँ तो ठीक है ये बात ये रही, सुनो। ऑल दो हालांकि, this Lord, ये जो लॉर्ड है ना गोंजेलो, ऑफ वीक रिमेम्बरेंस, इसकी ये बड़ा फॉरगेटफुल है, रिमेम्बरेंस इसकी याददाश्त बड़ी कमज़ोर है। दिस ये, who shall be of as little memory, इसकी खुद की याददाश्त बड़ी कमज़ोर है और इसको भी कोई याद नहीं करेगा, ऑफ लिटिल मेमोरी इसको भी कोई याद नहीं करेगा। When he is अर्थ, जब इसको दफना दिया जाएगा। हैथ here almost persuaded, उसने लगभग मना ही लिया है। For he is a spirit of persuasion, क्योंकि मनाना, खुशामद करना, राज़ी करना अपनी बात पर, ये उसकी आदत है। ओनली प्रोफेस टू परसुएड, केवल इसको मनाना आता है, इसका प्रोफेशन है, इसका तो व्यवसाय ही है चापलूसी करना, राजा को मनाना। The king, तो क्या बात कह के मना लिया है, the king his son is alive, राजा को लगभग इसने विश्वास दिला दिया, यकीन दिला दिया कि उसका बेटा जिंदा है। It is as impossible as he is undrowned, that he is undrowned, and he that sleeps here swims. तो ये बात इसनी इतनी ही असंभव है कि वो ना डूबा हो जितनी कि ये जो आदमी यहाँ सो रहा है, जैसे कि ये तैर रहा हो। तो ये आदमी सामने हमारे सोया हुआ है, तो अगर ये हम बोलें कि भाई ये तैर रहा है, सो नहीं रहा, ये तैर रहा है, तो ये बात असंभव हुई ना। वैसे ही ये कहना कि राजा का बेटा डूबा नहीं है, ये भी उतना ही असंभव है। लेकिन इसने बेवकूफ़ जो ये है गोंजेलो, इसने राजा को ये बात कह के मना लिया है कि नहीं तुम्हारा बेटा डूबा नहीं है।
Sebastian, I have no hope that he is undrowned. हाँ बात तो तुम सही कह रहे हो, मुझे भी कोई उम्मीद नहीं है कि वो डूबा नहीं है फर्डिनेंड। तो Antonio, oh out of that no hope, अरे ये जो तुम्हारी नाउम्मीदी है ना, ये जो नो होप है, इसी में तो सारी होप है। What great hope have you, कितनी बड़ी उम्मीद तुम्हारे लिए है, इस नो होप के अंदर ही तुम्हारे लिए कितनी बड़ी होप है। No hope that way is another way so high a hope, ये जो नो होप है ये एक रास्ता है जिस पर चलकर तुम एक ऊँची होप के पास पहुंचोगे। That even ambition can not pierce a wink beyond, और वो इतनी ऊँची उम्मीद है कि जो तुम्हारी एम्बिशन है, महत्वाकांक्षा है, वो पियर्स अ विंक माने नज़र नहीं डाल सकती, बियॉन्ड माने उसके परे, यानी तुम्हारी महत्वाकांक्षा उसके ऊपर नहीं जा सकती, इतनी बड़ी चीज़ तुमको मिल जाएगी। But doubt recovery discovery there, लेकिन ज़रा देखो तो वहाँ क्या मिलने वाला है, क्या डिस्कवरी तुम्हें होने वाली है। Will you grant with me, क्या तुम मेरी बात मानोगे? That Ferdinand is drowned, क्या तुम ये बात तो मानते हो ना कि फर्डिनेंड डूब गया? सेबेस्टियन, ही is gone, हाँ गया वो तो। एंटोनियो, then tell me, तो फिर मुझे बताओ, who is the next heir of Naples, Naples का अगला उत्तराधिकारी कौन है? तो अब सेबेस्टियन क्या कह रहा है, क्लेरीबेल, क्लेरीबेल यानी कि राजा की बेटी जिसकी कि अभी अभी ये लोग शादी करके आ रहे हैं, बेटा मर गया तो बेटी ही उत्तराधिकारी होगी। Antonio, she that is queen of Tunis, अच्छा वो बेटी क्लेरीबेल जो कि ट्यूनिस की रानी है अब। She that dwells ten leagues beyond man's life, वो जो कि तीस मील दूर रहती है जहाँ मनुष्य मर जाए जाते जाते। She that from Naples can have no note, वो जिसको कि नेपल्स का कोई खबर नहीं मिलेगी, कोई समाचार नहीं मिलेगा। Unless the sun were post, अगर सूरज खुद उसका डाकिया ना बने, है ना, सूरज खुद ही पोस्ट लेकर जाए, पोस्टमैन बने, तभी जरूर उसको कोई समाचार मिलेगा नेपल्स का, वरना तो कभी नहीं मिल सकता। The man in the moon is too slow, जो चंद्रमा में आदमी दिखाई दे रहा है वो भी बहुत स्लो है, वो भी नहीं पहुँचा सकता खबर क्लेरीबेल तक। टिल न्यू बॉर्न चिन्स, और जब तक उसको खबर पहुंचेगी ना तब तक क्या होगा, न्यू बॉर्न चिन्स, जो नए नए पैदा हुए बच्चों की ठोड़ी होगी, बी रफ एंड रेजरेबल, उन पर दाढ़ियाँ उगाएँगी और वो दाढ़ियाँ काटने लायक हो जाएँगी, तब जाके उस पर खबर पहुंचेगी। She from whom वो जिसके पास से we all were sea swallowed, जब हम लौटे तो हमें लगभग समुद्र ने निगल ही लिया था। दो सम कास्ट अगेन, हालाँकि हम में से कुछ को वापस समुद्र ने फेंक दिया, ज़्यादातर को तो स्वेलो माने निगल ही लिया था, हालाँकि कुछ को उल्टी करके बाहर फेंक दिया। And by that destiny to perform an act, और भाग्य से एक काम करना, whereof what's past is prologue, जिसका के जो बीत गया वो एक शुरुआत है। What to come in yours and my discharge, और जो होने वाला है वो मेरे और तुम्हारे हाथ में है। यानी आधा काम तो समुद्र ने कर दिया, फर्डिनेंड डूब गया है ना, और आधा काम जो बचा है, जो प्रोलॉग है, प्रोलॉग माने शुरुआत होती है, किसी भी ड्रामा के शुरू में जो इंट्रोडक्शन होता है वो प्रोलॉग होता है। तो प्रोलॉग तो हो गया, वो तो समुद्र ने कर दिया, अब जो बचा है what to come, जो आने वाला है, in your and my discharge, वो मेरे और तुम्हारे हाथ में है। Sebastian, what stuff is this, ये सब क्या बकवास है। Can how से यू, ये सब तुम कैसे कह सकते हो। टिज ट्रू, ये सच है, my brother's daughter's queen of Tunis, कि मेरे भाई की बेटी ट्यूनिस की रानी है। So is the heir of Naples, betwixt which regions there is some space. लेकिन ट्यूनिस की रानी होने के साथ साथ she is heir of Naples, वो नेपल्स की उत्तराधिकारी भी है। बिट्विक्स्ट विच, जिनके बीच में, विच रीजन्स, इन दोनों क्षेत्रों के बीच में, यानी ट्यूनिस और नेपल्स के बीच में, देयर इज सम स्पेस। हाँ ये तो सच है कि कुछ दूरी है, लेकिन वो उत्तराधिकारी तो है। एंटोनियो, ए स्पेस, एक ऐसा स्पेस, हुज एवरी क्यूबिट, जिसकी हर एक क्यूबिट आप एक मेज़र है, एक लंबाई नापने का मेज़र है, तो जिसका हर क्यूबिट या हर गज सीम्स टू क्राई आउट, जैसे कि चिल्ला रहा हो। How shall that Claribel measure us back to Naples, वो क्लैरिबल कैसे वापस हमको नापती हुई नेपल्स पहुंचेगी। कीप इन ट्यूनिस, वो ट्यूनिस में ही बनी रहे। एंड let Sebastian वेक, और सेबेस्टियन को जागने दो। Say this were death that now hath seized them, अब तुम ये कहो कि अब जिस चीज़ ने इनको जकड़ रखा है वो नींद नहीं है बल्कि डेथ है, मौत है। Why they were not worse than they now they are, और वो इस वक्त जैसे हैं मरकर भी उससे ज़्यादा बुरे नहीं होंगे। अभी भी मरे हुए से ही पड़े हैं ये लोग, अगर मर जाएं तो कोई वर्स नहीं होंगे, इससे ज़्यादा बुरे नहीं दिखाई देंगे।
There be that can rule Naples, और ये है जो नेपल्स पर राज कर सकता है, as well as he that sleeps, बिल्कुल उसी तरीके से राज कर सकता है जितना कि वो जो सो रहा है, यानी एलोंसो जो कि सो रहा है वो जैसा राज कर सकता है वैसा ही राज ये भी कर सकता है, यानी कि सेबेस्टियन भी कर सकता है। Lords that can prate as amply and unnecessarily as this Gonzalo, और बहुत सारे लॉर्ड्स हैं वहाँ पर, अ, नेपल्स में जो कि ऐसे ही, अ, that can prate, जो फालतू की बकवास कर सकते हैं, एज एम्पली मैंने उतनी ही बहुतायत में, एंड अननेसेसरीली और गैर ज़रूरी तरीके से, एज this गोंजालो जितना ये गोंजालो करता है। तो इन दोनों की क्या ज़रूरत है, अलोंसो और गोंजालो, इनकी क्या ज़रूरत है। I myself could make a chaff of as deep chat, मैं खुद ही ढेर लगा दूँ ऐसी बातों का जैसी बातें ये करता है। O that you bore the mind that I do, अरे काश तुम्हारा दिमाग भी वैसे ही काम करता जैसे मेरा दिमाग काम कर रहा है। What a sleep were this for your advancement, क्या बढ़िया नींद है ये इन लोगों की तुम्हारी तरक्की के लिए। Do you understand me, क्या तुम मेरी बात समझे? अब सेबेस्टियन, बात तो इसके खुद के दिल में थी, बाहर बना रहा है, कह रहा है मी थिंक्स I do, हाँ अब मुझे लगता है मेरी समझ में आ गया कुत्ते। एंटोनियो <laughs> एंड how, बड़ी गुस्सा आती है मुझे ऐसे लोगों को देख के। Antonio, and how does your content tender your own good fortune, और how does your content यानी जो तुम्हारा सेटिस्फेक्शन है, कंटेंट माने सेटिस्फेक्शन, टेंडर माने रिगार्ड, और तुम्हारा संतोष कैसे मानता है योर ओन गुड फॉर्च्यून, तुम्हारे खुद के सौभाग्य को, यानी तुम्हें जो सौभाग्य मिलने वाला है कैसा लग रहा है तुमको। सेबेस्टियन, I remember, मुझे याद है, you did supplant your brother Prospero, हाँ तुमने भी तो अपने भाई प्रोस्पेरो की जगह ले ली थी। एंटोनियो, ट्रू, हाँ बिल्कुल सच है, सही कह रहे हो तुम, मैंने अपने भाई प्रोस्पेरो की जगह ले ली थी, और अब देखो, एंड लुक, और देखो, how well, कितने अच्छे तरीके से माई गारमेंट, ये कपड़े जो कि मतलब राजा के कपड़े थे, सिट अपॉन मी, मेरे ऊपर कैसे सूट करते हैं, कैसे फिट बैठते हैं, मच फीटर देन बिफोर, अब ये पहले से भी ज़्यादा सूट करने लगे हैं, पहले तो, अ, मतलब कम सूट करते थे, अब देखो वक्त के साथ फिट बैठ गए मेरे। माय ब्रदर सर्वेंट, मेरे भाई के नौकर, वर देन माई फेलोज, उस वक्त वो मेरे दोस्त हुआ करते थे, now they are my man, और अब वो मेरे नौकर हैं। उस वक्त भाई के नौकर थे लेकिन मेरे दोस्त थे, अब वो मेरे नौकर हैं। Sebastian, but for your conscience, लेकिन, अ, तुम्हारा ज़मीर, अरे भैया तुम लोगों में ज़मीर है कहीं, तो तुम्हारा ज़मीर कहाँ है, अंतरात्मा वो तो कहाँ है इन लोगों में, दुष्टों।
हाँ आए सर, अरे हुजूर, वेयर लाइज that, कहाँ है वो, कहाँ सो रहा है, कहाँ पड़ा है ज़मीर। इफ़ इट, अरे अ काइब, काइब होती है, पैर में बिवाई फट जाती है ना, तो अगर ये बिवाई होती, it would put me to my slipper, तो मैं स्लीपर पहन लेता, बिवाई अगर मैं होती ये तो। But I feel not this deity in my bosom, लेकिन मुझे ये जो ज़मीर नाम का देवता है, है ना, अंतरात्मा नाम की देवी है, वो मुझे अपने सीने में कहीं महसूस ही नहीं होती। ट्वेंटी कॉन्शियंसेस, अगर बीस जमीर भी होते मेरे, बीस अंतरात्माएँ भी होती, that stand betwixt me and Milan, जो कि मेरे और मिलान के बीच में आकर खड़ी हो जाती, कैंडीड भी दे, अगर वो चीनी की तरह सॉलिड भी होती, कैंडी मतलब वही टॉफ़ी होती है, तो वो अगर चीनी की तरह कठोर भी होती, एंड मेल्ट, और तो क्या होता, मैं उनको पिघला देता। एयर दे मोलेस्ट, एयर माने बिफोर, इससे पहले कि दे मोलेस्ट वो मुझको रोक पाती, मुझे जीत पाती, उससे पहले ही मैं उनको पिघला देता। हियर लाइज योर ब्रदर, ये देखो तुम्हारा भाई लेटा है। No better than the earth he lies on, और इस मिट्टी, जिस मिट्टी पे सोया हुआ है उस मिट्टी से ज़्यादा थोड़ी दिखाई दे रहा है। अरे ये भी मिट्टी वो भी मिट्टी, मिला दो मिट्टी को मिट्टी में। If he were that which now he is like, अगर वो वही है जैसा कि वो इस वक्त दिख रहा है, दैट्स डेड, तो वो मरा हुआ है। अरे मिट्टी को मिट्टी में मिलाओ, छोड़ो यार। Whom I with this obedient steel, अब अच्छा तुम तो नहीं कर पाओगे, चलो मैं करता हूँ। हुम इसको आई, मैं विद दिस ओबीडियंट स्टील, ये जो मेरी आज्ञाकारी तलवार है, थ्री इंचेस ऑफ इट, इसके बस तीन इंच गढ़ाऊंगा सीने में इसके में। Can lay to bed for ever, और हमेशा के लिए तुम्हारे भाई को सुला दूंगा। वाइल्स यू, और इसी बीच तुम, डूइंग दस, इसी तरीके से करना, to the perpetual wink for I might put this ancient morsel. और तुम्हें क्या करना है, टू द परपेचुअल माने हमेशा के लिए, विंक माने आंख बंद कर देनी है, फॉर आई, फॉर आई का मतलब भी फॉर ऑलवेज, माइट पुट रख दो तुम, दिस एंशियंट, ये जो एंशियंट माने पुराना, मोर्सल माने मांस का टुकड़ा, दिस सर प्रूडेंस, ये जो बड़ा होशियार आदमी है, सर प्रूडेंस उसको सार्कास्टिकली बोल रहा है कि ये जो बड़ा होशियार आदमी है और ये जो इतना पुराना मांस का टुकड़ा है, यानी गोंजेलो के लिए ये सारी बातें कह रहा है कि मैं तो तुम्हारे भाई को मारता हूँ और तुम इस गोंजेलो को, who should not upbraid our course, जिसको कि हमें हमारे रास्ते में नहीं आना चाहिए, यानी अगर हमने इसको छोड़ दिया तो ये हमको अपब्रेड करेगा, हमारा रास्ता रोकेगा, डांटेगा, है ना। तो इसको भी ख़त्म करो। फॉर ऑल द रेस्ट, और जो बाकी के लोग हैं बचे हुए, they will take suggestion as cat laps milk. और ये लोग तो सजेशन माने हम जैसे ही इन लोगों को टुकड़े डालेंगे ना, ये तो टेम्पटेशन कह सकते हैं सजेशन को, कि ये तो लालच के धनी है, हम इनको कुछ टुकड़े डालेंगे और वो जैसे बिल्ली दूध को लप लप करके चाट जाती है ना, कैट लैप्स मिल्क, तो वैसे ही ये भी इनको जरा सा धन देना होगा और ये तो कब्जे में आ जाएँगे। They will tell the clock, और फिर वो क्या करेंगे, वो खुद घड़ी को बताएँगे, टू टेक एनी बिजनेस, कि वो उसी तरीके से चले, that we say befits the hour, जो हम कहें। अगर घड़ी में मान लीजिए दो बजे हैं और हम कहें कि नहीं जी चार बजे हैं, तो वो घड़ी में चार ही बजा देंगे। ऐसे लोग हैं जी हजूरी करने वाले, बस इनको तो पैसा चाहिए। Sebastian, thy case dear friend, तुम्हारी बात, तुम्हारा एक्सपीरियंस मेरे प्यारे दोस्त, शैल बी माई प्रेसिडेंट, ये मेरा एग्जाम्पल होगा। तुमने अपने भाई के साथ जैसा किया, मैं भी तुम्हारे एग्जाम्पल को फॉलो करूँगा। एज दाउ गोएस्ट मिलान, जैसे तुमने मिलान को हासिल किया, I will come by Naples, ऐसे ही मैं नेपल्स को हासिल कर लूँगा। ड्रॉ दाई सोर्ड, जरा खींचो अपनी तलवार। वन स्ट्रोक, बस एक ही बार में, शैल फ्री दी, वो तुमको बस एक बार करना होगा तो तुम आज़ाद हो जाओगे। फ्रॉम द ट्रिब्यूट, वो जो ट्रिब्यूट इनको कर देना पड़ता है ना, एलेंसो को कर देता है ये एंटोनियो, तो जो ट्रिब्यूट तुम देते हो, जो टैक्स देते हो, उससे तुम आज़ाद हो जाओगे। विच दाउ पेयस्ट, जो कि तुम आजकल देते हो। And I the king shall love thee, और मैं राजा बन जाऊंगा और राजा बनने के बाद भी मैं तुमको मोहब्बत करूंगा। एंटोनियो ड्रॉ टुगेदर, चलो तो हम दोनों साथ में मिलके तलवार खींचते हैं। And when I rear my hand, और जब मैं अपना हाथ उठाऊं, डू यू द लाइक, तभी तुम भी वैसा ही करना। To fall it on Gonzalo, जिससे तुम्हारा वार गोंजेलो के ऊपर गिरे, मेरा वार एलेंसो के ऊपर गिरे, तुम्हारे भाई के ऊपर, और तुम्हारा वार गोंजेलो के ऊपर गिरे, बहुत सावधानी से। Sebastian, oh but one word, अरे लेकिन एक बात सुनो। दे कन्वर्स अपार्ट, वो लोग आपस में बात करते हैं, एक बात तो सुनो। इतने में एरियल री एंटर कर जाता है, इनविजिबल, इन लोगों को दिखाई नहीं देता, और एरियल इस बीच इनका खेल बिगाड़ देता है। My master through his art, मेरे स्वामी ने अपनी कला से, अपने जादू से, फोरसीज, पहले से भांप लिया था, द डेंजर, खतरा, दैट यू, जो कि तुम्हारे ऊपर है, हिज फ्रेंड, मेरे मालिक के दोस्त, आर इन, तुम जिस खतरे में हो। एंड सेंड्स मी फोर्थ, और मेरे मालिक ने मुझे यहाँ भेजा है, फॉर एल्स his project dies, क्योंकि इससे पहले कि उसका उद्देश्य मर जाए, उसका प्रोजेक्ट ख़त्म हो जाए, टू कीप देम लिविंग, कि मैं तुमको जिंदा रखूं।
Sings in Gonzalo's ear, Gonzalo के कान में एरियल गाने लगता है। Whilst you here do snoring lie, जब तुम यहाँ खर्राटे भरते हुए लेटे हुए हो, ओपन आइड कॉन्स्पिरेसी, आँखें खोलते हुए षड्यंत्र, his time doth take, उन्होंने उस टाइम का उपयोग कर लिया है, यूज़ कर लिया है। और if of life you keep a care, अगर तुम अपनी ज़िंदगी की ज़रा भी परवाह करते हो, शेक ऑफ स्लम्बर, अपनी इस नींद को भगाओ, एंड बिवेयर, और सावधान हो जाओ, अवेक अवेक, और जग जाओ जग जाओ। Antonio, then let us both be sudden, चलो अब हम दोनों एक साथ वार करते हैं। हो गई उनकी सलाह। इस बीच आ, अभी ये काम बिगाड़ गया इनका एरियल, वो लोग सलाह करके आए हैं तब तक। अब गोंजालो जग गया, वेकिंग जगते हुए, now good angels preserve the king, हाय अच्छे फरिश्तों राजा की हिफाजत करना। टू सेबेस्टियन एंड एंटोनियो, अब वो सेबेस्टियन और एंटोनियो को देखता है, वाई how now, अरे ये क्या हो, अवेक, अलोंसो क्या कह रहा है, अलोंसो और जग जाओ जग जाओ। To Sebastian and Antonio, Sebastian और एंटोनियो से कह रहा है, why are you so drawn, why are you drawn, तुम लोगों ने अपनी तलवारें क्यों खींच रखी हैं भाई। वेयरफोर this घासली लुकिंग, और तुम इतने भूत जैसे क्यों दिख रहे हो, इतने भयानक, इतने खतरनाक क्यों दिख रहे हो भाई। तो घोस्टली होता है वो तो भूत जैसा, तो ये घासली मतलब वही डेंजरस क्यों दिख रहे हो भैया इतने, तुम <laughs> करने क्या वाले हो। एलेंसो वेकिंग, एलेंसो भी जगता है, व्हाट्स द मैटर, क्या बात है भाई, क्यों हुआ, शोर क्यों मचा रहे हो। Sebastian, whilst we stood here, अब देखो क्या बातें बनाएँगे दोनों के दोनों नालायक। वी, जब हम यहाँ खड़े हुए थे ना, सिक्योरिंग, हम तुम लोगों की पहरा दे रहे थे, हिफाजत कर रहे थे, your repose, आपके नींद, आप तो सोए हुए थे और आपकी नींद की हम हिफाजत कर रहे थे। इवन now, तो अभी अभी we heard, हमने सुना, a hollow burst of bellowing, एक बड़ी जोर की सांडों की आवाज़, लाइक बुल्स, जैसे कि सांड चिल्ला रहे हों, आपस में लड़ रहे हों, और रेदर लॉयंस, या फिर ऐसा लगा सांड नहीं, शेरों की आवाज़ हो, शेरों की दहाड़ जैसे हमने सुनी हो। Didn't did it not wake you, क्या यही आवाज़ सुनकर तुम भी नहीं जगे? It struck mine ear most terribly, बड़े जोर से मेरे कानों से टकराई ये आवाज़। एलेंसो, I heard nothing, लेकिन मुझे तो ऐसी कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी। Antonio, oh it was a din, अरे ये तो इतना भयानक शोर था, to fright a monster's ears, कि राक्षस के कान भी इससे थर्रा जाते। To make an earthquake sure, पक्का इससे तो ऐसा लग रहा था जैसे धरती हिल गई, भूकंप आ गया होता। It was the roar of a whole herd of lions, पूरे शेरों के एक झुंड का शोर था ये। Alonso, heard you this Gonzalo, Gonzalo तुमने ये सुना क्या?
Gonzalo, upon mine honour sir, मैं अपनी इज्जत की खा कसम खा के कहता हूँ हुजूर, I heard a humming, मुझे एक झुम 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 की आवाज़ तो सुनाई दी थी, हमिंग साउंड तो सुनाई दी थी, धीमे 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 सी। And that a strange one too, और वो भी बड़ी अजीब सी आवाज़ थी। Which did wake मी, जिसने मुझे जगा दिया, झूम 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 की आवाज़ थी। <laughs> आई शेक्ड you sir, और मैं जग गया तो मैंने आपको हिला दिया। एंड क्राइड, और मैं चिल्ला दिया। एज माइन आइज ओपेंड, जब जैसे ही मेरी आँखें खुली। I saw their weapons drawn, मैंने क्या देखा हुजूर, इन लोगों ने अपनी तलवारें खींच रखी थी। There was a noise, और हाँ शोर तो था। That's very, ये बात तो सच है, शोर तो था। 'Tis best we stand upon our guard, अब हमारे लिए यही बेहतर रहेगा कि हम अपनी हिफाजत खुद करें। और that we quit this place, या फिर हम इस जगह को छोड़ दें। Let's draw our weapons, चलिए हम भी अपनी तलवारें खींच लें। Alonso, lead off this ground, चलो हमें इस धरती से, इस जगह से दूर ले चलो। And let's make further search, और चलो हम और आगे तलाश करें। फॉर my poor सन, मेरे बेचारे बेटे की तलाश करें। Gonzalo, heavens keep him safe, ईश्वर सेफ कहाँ है, मैंने अपने आप ही लगा दिया, मेरी भी ज़्यादा बुद्धि चलती है। हेवेंस कीप हिम, भगवान उसको बचाए रखें। फ्रॉम these beast, इन जानवरों से। For he is sure in the island, क्योंकि मुझे तो पक्का यकीन है कि वो भी इसी द्वीप पर है। एलेंसो लीड अवे, चलो ले चलो हमें। एग्जिट विद अदर्स, और सबके साथ ये लोग निकल जाते हैं। अब एरियल अकेला रह जाता है और ये एरियल की आप सोलिलोकी कह सकते हैं, अपने आप से ही बात कर रहा है। Prospero my lord shall know, मेरे स्वामी मेरे आका प्रोस्पेरो को पता चलेगा व्हाट आई हैव डन, कि मैंने क्या किया है। So king go safely on to seek thy son, इसलिए राजा तुम जाओ सुरक्षित हिफाजत होकर, मतलब सुरक्षित होकर जाओ और जाके अपने बेटे को तलाश करो। और ये गाता हुआ एरियल भी निकल जाता है। देखो राइमिंग, बहुत सारी यहाँ राइमिंग वर्ड्स है, तो अक्सर एरियल राइम में ही बोलता है, तो डन सन तो राइम कर रहा है ना। और ये कहता हुआ वो भी निकल जाता है। पहला सीन समाप्त हुआ और ये वीडियो भी मैं यहाँ समाप्त करूँगी। धन्यवाद।